आप सभी कुछ जय मसी की, दबाइबल पोशन में आपका स्वागत है, मेरा नाम है जॉयसी और हमारा आज का वचन है मत्ती की पुस्तक पंधरवा अध्याय तब यरुशलीम से कुछ फरीसी और शास्त्री इशु के पास आकर कहने लगे, तेरे चेले पूर्वजों की परंपराओं को क्यों टालते हैं, कि बिना हाद धोए रोटी खाते हैं, उसने उनको उत्तर दिया, तुम भी अपनी परंपराओं के कारण क्यों परमेश्वर की माता का आदर करना, और जो कोई पिता या माता को बुरा कहे, वह मार डाला जाए, पर तुम कहते हो, कि यदि कोई अपने पिता या माता से कहे, जो कुछ तुझे मुझ से लाप पहुच सकता था, वह परमेश्वर को भेट चढ़ाया जा चुका है, तो वह अपने पिता का आदर ना करे इस प्रकार तुमने अपनी परंपरा के कारण परमेश्र का वचन टाल दिया हे कपटियों ये शयाहने तुम्हारे विश्य में यह भवश्वानी ठीक ही की है ये लोग होठों से तो मेरा आदर करते हैं पर उनका मन मुझसे दूर रहता है और वे व्यार्थ मेरी उपास ना करते हैं क्योंकि मनुष्यों की विध्यों को धर्मोपदेश करके सिखाते हैं तब उसने लोगों को अपने पास बुला कर उनसे कहा सुनो और समझो जो मुह में जाता है वह मनुष्य को अशुध नहीं करता पर जो मुह से निकलता है वही मनुष्य को अशुध क करता है तब चेलों ने आकर उससे कहा क्या तू जानता है कि फरीसियों ने यह वचन सुनकर ठोकर खाई उसने उत्तर दिया हर पौधा जो मेरे स्वर्गे पिता ने नहीं लगाया उखाड़ा जाएगा उनको जाने दो वे अंधे मार्ग दर्शक हैं और अंधा यदि अंधे क गिर पड़ेंगे यह सुनकर पत्रस उससे कहा यह द्रिश्टांथ हमें समझा दे, उसने कहा कि तुम भी अब तक ना समझो क्या तुम नहीं जानते कि जो कुछ मुह में जाता वह पेट में पड़ता है और पर जो कुछ मुह से निकलता है वह मन से निकलता है और वही मनुष्य को अशुद्ध करता है क्यूंकि बुरे विचार, हत्या, परस्त्री गमन, व्यभिचार, चोड़ी, जुटी गवाही और निंदा मन ही से निकलती है यही है जो मनुष्य को अशुद्ध करती है पर तु हा इश्व वहां से निकल कर सूर और सैदा के प्रदेश की और चला गया उस प्रदेश से एक कनानी स्त्री निकली और चिला कर कहने लगी हे प्रभू दाउत की संतान मुझ पर दया कर मेरी बेटी को दुष्टात्मा बहुत सता रही है पर उसने उसे कुछ उत्तर ना दिया तब उसके चेलों ने आकर उसे विंती की इसे विदा कर क्योंकि वहां हमारे पीछे चिलाती हुई आ रही है उसने उत्तर दिया इसराइल के घराने की खोई हुई भेडों को छोड़ में किसी के पास नहीं भेजा गया पर वह आई और इश्व को प्रणाम करके कहने लगी हे प्रभू मेरी सहायता कर उसने उत्तर दिया लड़कों की रोटी लेकर कुटों के आगे डालना अच्छा नहीं उसने कहा सत्ती है प्रभू पर कुटे भी वह चूर चार खाते हैं जो उनके स्वामियों की मेज से गिरते हैं इस पर इश्व ने उसको उत्तर दिया हे स्त्री तेरा विश्वास बड़ा है जैसा तु चाहती है तेरे लिए वैसा ही हो और उसकी बेटी उसी घड़ी से चंगी हो गई इश्व वहां से गलील की जील के पास आया और पहार पर चड़कर बैठ गया तब भीड पर भीड उसके पास आई वे अपने साथ लंगडों, अंधों, गूंगों, तुंडों और अन्य बहुतों को उसके पास लाए और उन्हें उसके पाओं पर डाल दिया और उसने उन्हें चंगा किया जब लोगों ने देखा कि गूंगे बोलते और टुंडे चंगे होते और लंगडे चलते और अंधे देखते हैं तो आचंपा करके इसराइल के परमेश्र की बढ़ाई की इश्व ने अपने चेलों को भुलाया और कहा मुझे इस भीड पर तरस आता है क्योंकि वे तीन दिन से मेरे साथ है और उनके पास कुछ खाने को नहीं है मैं उन्हें भूखा विदा करना नहीं चाहता कहीं ऐसा नहों कि मार्ग में ठक कर रह जाएं चेलों ने उससे कहा हमें इस जंगल में कहां से इतनी रोटी मिलेगी कि हम इतनी बड़ी भीड को त्रप्त करें इश्यों ने उनसे पूछा तुम्हारे पास कितनी रोटीया है उन्होंने कहा साथ और थोड़ी सी छोटी मचलिया तब उसने लोगों को भूमी पर बैठने की आग्या दी और उन साथ रोटीयों और मचलियों को लिया धनिवात करकी तोड़ा और अपने चेलों को देता गया और चेले लोगों को इस प्रकार सब खाकर च्रप्त हो गये और चेलों ने बचे हुए टुकडों से भरे हुए साथ टोकरे उठाए खाने वाले स्त्रियों और बालकों को छोड़ चार हजार पुरुष्ट थे तब वह भीर को विदा करकर नाव पर चड़ गया और मगदन देश की सीमा में आया